हेलो एवरीवन, मैं Mithun Singh स्वागत करता हूँ आप सभी का। आशा करता हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। सर्व शिक्षा अभियान के अंतर्गत एक नई RECRUITMENT आई हुई है, उसी के बारे में हम लोग बात करेंगे। सबसे पहले जो लोग भी चैनल पे नए हैं, please do subscribe this channel and press the Chhotu Motu bell icon for the latest update. आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो, जहां से आपको सारी पीडीएफ फ्री में अवेलेबल कराई जाती है। नीचे कमेंट सेक्शन में आपको पिन किया हुआ कमेंट मिल जाएगा, जो कि टेलीग्राम चैनल का लिंक है। और आप चाहो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स या फिर टेलीग्राम पे डायरेक्ट सर्च कर सकते हो Mithun Singh. और वहाँ पे मैं आपको बता दूँ, उनचालीस सौ स्टूडेंट ज्वाइन कर चुके हैं टेलीग्राम चैनल को, तो आप भी टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। तो कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय से RECRUITMENT आई है, यहाँ पे रहना और खाना फ्री होता है। तो एक एक करके सारे चीज़ों को आपके सामने मैं रखने वाला हूँ। देखिए, ऑफिशियल वेबसाइट पे जैसे ही आप आते हो तो व्हाट्स न्यू वाले सेक्शन में आपको दूसरे नंबर पे जो नोटिस दिख रहा है, इसे आपको क्लिक करना है। और जैसे ही आप इसको क्लिक करोगे तो देखिए एक नई विंडो खुलेगी और ये तीन एम बी की एक फ़ाइल है जिसे आपको डाउनलोड कर लेना है और आपको थोड़ा सा पेशेंस रखना है। तीन एम बी की फ़ाइल डाउनलोड हो जाने के बाद उसे आपको ओपन करना है और वहाँ पे सारी डिटेल्स दी गई है। देखिए, अगर आपको यह इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो प्लीज़ कमेंट में जय हिंद ज़रूर लिखें, ताकि मुझे पता चल सके कि आप लोगों ने पूरी वीडियो देखी है। देखिए, सबसे पहले फुल टाइम टीचर के लिए मैथमेटिक्स, साइंस और इंग्लिश की RECRUITMENT है और यहाँ पे बाईस हज़ार रुपये सैलरी दी जाती है। और मैथमेटिक्स के लिए पीसीएम का होना ज़रूरी है, P for physics, C for chemistry, M for mathematics, plus BEd होना ज़रूरी है। साथ में कोई भी टेट अगर आपने पास कर रखा है तो आप एलिजिबल हो जाते हो। आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे पार्ट टाइम टीचर की, तो स्काउट गाइड एंड शारीरिक शिक्षा की RECRUITMENT आपको देखने को मिलेगी। कला और क्राफ्ट और संगीत गृह शिल्प की भी RECRUITMENT आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। और इसकी जो सैलरी रहने वाली है वो कितनी होगी, अंठानवे सौ रुपये पार्ट टाइम टीचर के लिए। और जो फुल टाइम टीचर है उन्हें सैलरी बाईस हज़ार रुपये पर मंथ दी जाएगी। लेखाकार की ग्यारह हज़ार रुपये आपको RECRUITMENT दिखेगी और इसके लिए सिर्फ बीकॉम होना ज़रूरी है। साथ में अगर आपने कहीं से कंप्यूटर पे काम करने के लिए डिग्री ली है तो आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। सहायक रसोईया के लिए एक RECRUITMENT है और सैलरी इसकी जो होगी वो इक्यावन सौ पचहत्तर रुपये होगी। और कम से कम एट क्लास तक आपने अगर पढ़ाई की है तो आप यहाँ पे एलिजिबल हो जाते हो। और एक एक करके मैं एक और चीज़ बताऊं, मिनिमम एज इसकी होती है पच्चीस और मैक्सिमम एज होती है फोर्टी फाइव। तो अगर आप यहाँ पे इन दोनों क्राइटेरिया को फुलफिल करते हो तो आप अप्लाई कर सकते हो। और इसकी जो लास्ट डेट है पहले मैं वो बता दूं, देखिए इसकी जो लास्ट डेट है, एक सेकंड में फिर से बता दूं, अट्ठाईस आठ है। जी हाँ, अट्ठाईस आठ तक आप अप्लाई कर सकते हो। दो तरह से आप कर सकते हो अप्लाई। पहला तो है कि आप रजिस्टर्ड डाक से इसे भेज सकते हो, या फिर आप चाहो तो स्पीड पोस्ट भी कर सकते हो। कुरियर या फिर किसी अन्य तरीके से भेजने की ज़रूरत नहीं है, अदरवाइज ये आपको रिजेक्ट कर देंगे। अब नीचे देखिए दो तीन और चीज़ें हैं। आवेदन पत्र आपको 25 बाय 10 सेंटीमीटर के दो लिफाफे, जिसमें एक चा फोर्टी वन, फोर्टी वन रुपीज़ का टिकट लगा होना चाहिए अंदर में, और एक बड़ा सा लिफाफा जिसमें उसके अंदर दोनों लिफाफा, छोटा लिफाफा, साथ में आपके सारे मैट्रिक, इंटर, ग्रेजुएशन के सर्टिफिकेट, मार्कशीट जिस पे आपका सिग्नेचर हो, सेल्फ अटेस्टेड हो, और रिसेंट फोटोग्राफ भी आपको दे दी है यहाँ पे। साथ में आपका जो ज़रूरी चीज़ है वो मैं बता दूं, जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं यहाँ पे आपको ग्यारह महीने उनतीस दिनों के लिए ही ये रखेंगे। उसके बाद आपके बिहेवियर पे डिपेंड करेगा, आपकी टीचिंग स्किल, स्किल पे डिपेंड करेगा कि ये आगे आपको रखें या नहीं। और यह RECRUITMENT के बारे में और मैं डिटेल्स में बता दूं तो यह RECRUITMENT आई है जिला परियोजना कार्यालय सर्व शिक्षा अभियान के तहत चित्रकूट से। और चित्रकूट कहाँ है तो देखिए मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश दोनों जगहों पे चित्रकूट है, लेकिन यह RECRUITMENT आई है उत्तर प्रदेश से, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। तो thank you so much for watching this video, have a great day.